कण कण में शिव है, हर जगह शिव है, वर्तमान भी शिव है और भविष्य भी शिव है। शिव शक्ति है, शिव भक्ति है। आओ सावन में भगवान शिव का नमन करें, उनका आशीर्वाद हम सब पर बना रहे। सारे दुख, सारे कष्ट, सारे रोग भाग जाते हैं जब सावन में बाबा भोलेनाथ जाग जाते हैं। ओम नमः शिवाय।
हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे ब्लॉग में फिर से स्वागत है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग स्वस्थ हैं, खुश हैं और अच्छे हैं। अभी दोपहर का टाइम है, मैं बालकनी में धुले हुए कपड़े को डाल रही हूँ। सुबह से मैं 3 बार वॉशिंग मशीन चला चुकी हूँ, 2 बार मैं सुबह ही चला दी थी। तो वो सब जितना भी कपड़ा था वो सब मैं छत पर डाल दी हूँ। ये मैं अभी वॉशिंग मशीन चलाई तो उसका कपड़ा मैं बालकनी में ही टांग रही हूँ, उसको छत पर नहीं टांगूंगी क्योंकि अब शाम भी होने वाला है, अभी मैं टांगूंगी नहीं। अब बार बार ऊपर नीचे करने का मन भी नहीं हो रहा था, इसलिए सोचे कि यहीं पे डाल देती हूँ, कल सुबह तक तो सूख ही जाएगा। बालकनी में सारा कपड़ा को डालने के बाद मैं छत पर जाऊंगी और जितने भी सूखे हुए कपड़े हैं सारे कपड़े को मैं लेकर आऊंगी। सारे कपड़े को मैं लेकर आ गई हूँ और उसको बेडरूम में रख दी हूँ। और जितने भी क्लिप थे सारे क्लिप को मैं यहाँ रस्सी पे टांग दूँगी। मैं यहाँ बालकनी में काम कर रही हूँ और सोना एकदम ही परेशान करके रख दे रहा है, कभी ऊपर नीचे होने लग रहा है और नहीं तो सूरेक में जाकर बैठ जा रहा है। हमेशा सूरेक का यही हाल रहता है, उसमें जाके बैठ जाता है। पता नहीं इसको क्या अच्छा लगता है उसमें जाकर बैठ जाता है और जैसे गाड़ी चलाते हैं उसको लगता है कि मैं गाड़ी चला रहा हूँ, बार बार जाके घुस के बैठ जाता है और मुझे ही निकालना पड़ता है। मैं अभी यहाँ निकाल रही हूँ तो वो रोने लगा और सूर्य को अच्छे से रखने भी नहीं दे रहा है, इसके लिए वो खूब रोया। तो मैं उसको थोड़ी देर यहाँ पे शांत करवाई, उसे फुसलाई, उसे खिलाई ताकि वो चुप हो जाए। उसे दूसरे चीज़ देकर थोड़ा सा फुसलाई। सोना को शांत कराने के बाद अब मैं फिर से काम करने में लग गई हूँ। कपड़ा आज बहुत ज़्यादा हो गया था, सारे रूम का चादर तकिया खोल सब धोना था, इसलिए बहुत ज़्यादा कपड़ा हो गया और मशीन को भी ज़्यादा बार चलाना पड़ा। सुबह ही चला दी थी और साफ़ सफाई करने में थोड़ा और ज़्यादा टाइम लग गया, तो मैं नहाई नहीं थी, तो मैं बाद में नहाई और नहाने तक सोना का भी कपड़ा बहुत ज़्यादा हो गया था, तो इसलिए मुझे फिर से मशीन को चलाना पड़ा। दोनों हैंगर में से सब कपड़े को निकाल कर मैं दोनों हैंगर को फिर से रख दूंगी और फिर सारे कपड़े को मोड़ कर अच्छे से रख दूंगी।
सारे कपड़े को मोड़ ली हूँ और कपड़ा को मैं रख भी दी हूँ। उसके जगह पे सिर्फ चादर है तो चादर को भी मैं रख दे रही हूँ। चादर को मैं इस वाले कपबोर्ड में रख दे रही हूँ क्योंकि इसमें सिर्फ मैं डेली यूज होने वाले चादर को इसमें चादर रख दे रही हूँ और कुछ चादर निकाल लूँगी। जहाँ का मैं चादर धोई हूँ वहाँ पे दूसरा चादर बिछाऊँगी। सुबह से मैं बिछाई नहीं थी चादर और ना ही तकिया का खोल लगाई हूँ, तो पहले मैं चादर बिछा लूँगी, उसके बाद मैं तकिया का खोल लगाऊंगी। सुबह से ही तकिया बिना खोल का है तो अभी मैं सबसे पहले तकिया का खोल लगा लेती हूँ, फिर मैं कुछ और काम करूँगी। सारे तकिया का खोल लगाने के बाद मैं सभी तकियों को उसके उसके जगह पे रख दूँगी। जो भी जिस रूम का रहेगा उस रूम में जाकर रख दूँगी। सारे कपड़े को मोड़ ली हूँ, सभी रूम का चादर बिछा ली और तकिया का कवर भी कर दी हूँ। तो अब मैं जो भी कपड़ा बिना प्रेस किया हुआ है वो सारे कपड़े को मैं निकाल ले रही हूँ। प्रेस करना है, बहुत ज़्यादा कपड़ा हो गया है तो वो सब कपड़ा को मैं निकाल लेती हूँ। और जो भी मेरा कपड़ा है वो उसको भी मैं अरेंज करके अच्छे से रख दूँगी। डेली यूज होने वाला सब जैसे तैसे हो गया है, कल मैं अरेंज नहीं की थी तो अभी मैं कर दूँगी। कल ही इसको अरेंज करना था पर कल नहीं करने पाई, ऊपर वाले सेल्फ को साफ़ करने में लग गई और पूरा हाथ ये सब गंदा हो भी गया था, तो इसलिए मैं अभी इसको अरेंज कर ले रही हूँ। ज़्यादा नहीं है, बस 1-2 मिनट का काम है, जल्दी से मैं इसको अरेंज कर लेती हूँ, फिर मैं प्रेस करने में लगूँगी। मैं कपड़े को अच्छे से अरेंज करके रख दी हूँ। अब मैं जितने भी प्रेस करने वाले कपड़े हैं सारे कपड़े को अलग करके रखूँगी। इनका कपड़ा अलग रखूँगी और मैं अपना कपड़ा अलग रख दूँगी ताकि प्रेस करने में आसानी हो। मैं यहाँ कपड़े को अलग कर रही हूँ, अपना काम कर रही हूँ। सोना अपना काम कर रहा है, वो बुक के साथ खेल रहा है, देख रहा है और मैं उसे पोयम भी सुना रही हूँ ताकि वो परेशान न करे और रोए न और मैं आराम से प्रेस करने पाऊँ।
इनका कपड़ा मैं प्रेस करने के बाद अब मैं आ गई हूँ सोना को तेल लगाने। टाइम भी हो गया था, इसलिए मैं पहले तेल लगा लेती हूँ और जो भी बचा हुआ कपड़ा है वो मैं रात को प्रेस कर दूँगी। जैसी मैं तेल लगाने के लिए बैठी वो परेशान होने लगा कि अब तेल लगेगा, क्योंकि तेल लगाने में वो ज़्यादातर रोने लगता है। इसलिए मैं उसे किसी तरह फुसलाने का कोशिश कर रही हूँ, उसे पोयम सुना रही हूँ जो उसे पसंद हो, ताकि वो अच्छे से तेल लगवा ले, क्योंकि तेल लगवाना उसे पसंद नहीं है, पर तेल लगाना तो ज़रूरी है। इसलिए मैं इसे किसी तरह फुसलाने का कोशिश तो कर ही रही हूँ और साथ में इसके साथ खेल भी रही हूँ, इसे कुछ सिखा भी रही हूँ जिससे वो खेल खेल में कुछ सीख सके। इसको तेल लगाने तक शाम भी हो गया था और इनका फ़ोन भी आ गया था कि अब ये ऑफिस से निकल गए हैं। तो मैं किचन में आ गई और चाय बनाने लगी। चाय बनाते के साथ साथ मैं सोना का खाना भी बनाऊंगी, क्योंकि सोना का खाने का भी टाइम हो गया है, तो मैं उसका खाना तैयार कर दे रही हूँ। इसका खाना तैयार करने से पहले जो भी धुले हुए बर्तन है वो सब बर्तन को मैं सेल्फ पर रख दूँगी। इसका खाना बनाने के बाद मैं फ्रिज से दूध निकाल कर ले आई हूँ। सुबह मैं दूध रखी थी, पनीर बनाना था, उसको मैं नहीं बनाई थी सुबह के टाइम, तो अभी मैं बनाऊंगी चाय पीने के बाद, तो उसको मैं निकाल दे रही हूँ। और चाय चढ़ाने के बाद मैं नहाने चली गई थी, क्योंकि दिया का टाइम भी हो गया है, तो मैं पहले दिया दिखा लेती हूँ। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग अच्छा लगा हो और पसंद आया हो तो एक लाइक शेयर करें, और जो भी लोग मेरे चैनल में पहली बार मेरे ब्लॉग को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब शेयर करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं हमेशा इसी तरह का ब्लॉग बनाती हूं। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। शाम का दिया दिखाने के बाद मैं फिर से किचन में आ गई हूँ। चाय भी बन गया है और ये भी ऑफिस से आ गए हैं, तो मैं चाय को छान लेती हूँ, फिर पीने के लिए जाएंगे, मैं इनको भी दे दूँगी और ख़ुद भी पी लूँगी। अब मैं इस ब्लॉग को यहीं पे लास्ट कर देती हूँ। आप लोगों से मैं फिर मिलूँगी इसी तरह के ब्लॉग के साथ, और इस ब्लॉग का लास्ट मैं एक चाणक्य नीति के साथ करती हूँ।
कभी भी व्यक्ति का कभी भी सार्वजनिक रूप से अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि मनुष्य मौका मिलते ही अपमान का बदला जरूर लेता है।